उन्नत रहा होगा कभी जो हो रहा अवनत अभी जो हो रहा अवनत अभी उन्नत रहा होगा कभी हस्ते प्रथम जो पद्य हैं तंपंक में फस्ते वही मुर्जे पड़े रहते कुमुद पर अंत में हस्ते वही अंत में हस्ते वही इन पंक्तियों के साथ मैं अरुण कुमार और आशा करता हूं दोस्तों आप सब बहुत अच्छे होंगे आज हम पुना आपके समक्स टॉप 30 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रस्ल मॉक टेस्ट के माध्यम से आपके समक्स रखेंगे और ये सीटेट जनवरी 2024 के लिए आपके लिए बहुत ही जादा महतपूर सावित होने व में से कौन सी प्रत्वी दिन की परिवासा है यानि कौन सी प्रत्वी के दिन की परिवासा है उप्सन नमबर ए प्रत्वी की गती जो सूर के चारों और कक्षा में होती है उप्सन नमबर वी वे दिन जिन पर पूरी प्रत्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं उप्सन न दी प्रस्ण नंबर दो की बात करते हैं मैत्ठो और दक्षन गंगोत्त्री नामक भारत के सोध संस्तान निमर में से किस महाधीड में अवस्तित हैं इस प्रश्ण नंबर ऑस्टेलिया ऑप्स्ट प्रवास से अभिप्राय है, आप्शन नमबर ए, लोगों की अपनी जीवका के लिए रितबत गत्शीलता, यानि की रितबत गत्शीलता, आप्शन नमबर बी, फसल कटाई की अबदी के दोरान, स्रम सकती का नगर से गाउं की ओर, प्रवसन, आप्शन नमबर सी, नए चरा गाहों की खोज में अपने पसुदन के साथ लोगों की रित्वत गतिशीलता, option number D, बन्य प्राणियों की रित्वत गतिशीलता, तो इस प्रस्ण का सही हुत्तर है option number C, प्रस्ण नमबर चार की बात करते हैं, निम ने लिखे छेत्रों में से किस में चिनूक इस्थानिये पवन चलती है, option number A, वेल्ड, option number B, पमपाज, option number C, प्रियरी, option number D, सबाना, तो इस प्रस्ण का सही हुत्तर है option number C, प्रियरी, इन मैदानों में जो है चिनूक पवन चलती है, और चिनूक जो है एक इस्थानिये नाम है, अगले प्रस्ण की बात करते हैं, प्रस्ण नमबर पाँच, बायू मंडलिये परतों में से कौन सी परत रेडियो प्रसारण में साहिता करती है, option number A, समताम मंडल, option number B, वाह मंडल, option number C, शूब मंडल, option number D, मध्य मंडल, तो इस प्रस्ण का सही हुत्तर है option number B, वाह मंडल, प्रस्ण नमबर 6 की बात करते हैं, सुनहरी जरी निम्न में से किसकी एक किस्म है, option number A, सिल्क, option number B, जूट, option number C, सूती वस्त, option number D नाइलोन तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है अप्शन नमबर बी जूट प्रस्ण नमबर साथ की बात करते हैं जन संक्या गनत उसे अविप्राय है अप्शन नमबर ए प्रतिवी के प्रस्ट के एक एकाई छेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या आप्सन नमबर भी भूपरस्ट पर लोगों के फैलने का सरूप आप्सन नमबर सी किसी छेत्र विशेश में रहने वाले लोगों की संख्या option number D एक निश्चित अवदी के दौरान लोगों की शंक्या तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है दोस्तो option number A option number 8 की बात करते हैं प्रतवी की सतय के निकट इस्तेत खनेजों को बाहर निकालने के लिए निमने लिखित में से किस विदी का प्रियोग किया जाता option number A बिब्रत खनन, option number B कूपकी खनन, option number C आखनन, option number D कूपक तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है option number C आखनन प्रस्ण number 9 की बात करते हैं उद्योग के निमने लिखित प्रिकारों में से टोकरी वुनाई किसका एक उधारन है option number A सहकारी खेतर, option number B ब्रहताकार, option number C लगवाकार, option number D सैयुक्त खेतर तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है option number C लगवाकार प्रस्ण number 10 की बात करते हैं ताना शाही के संधर्ब में निमने लिकित कत्रों में से कौन सा एक गलत है option number C ताना सही में ताना सहा द्वारा लिये गए निर्णे पर लोग प्रस्ण उठा सकते हैं तो इस प्रश्ण के हिसाब से पहला उत्तर जो है यानि कि option number A जो है गलत है यानि कि इस प्रश्ण के हिसाब से चाहिए कि ताना साई में ताना सा द्वारा ली गई नड़े पर लोग प्रश्ण उटा सकते हैं नहीं उटा सकते हैं प्रशन नंबर 11, कृष्णा राज सागर बांध निमलिक नदियों में से किस पर बनाये गया? उप्सन नंबर A, महानदी, उप्सन नंबर B, कावेरी, उप्सन नंबर C, गोदावरी, उप्सन नंबर D, कृष्णा तो इस प्रशन का सही उत्तर है दोस्तों, उप्सन नंबर B, कावेरी, उप्सन नंबर 12, की बात करते हैं, भारती राष्ट का बढ़न करने के लिए बिविदिता में एकता मुहाबरा इन राष्टी निताओं में से किस ने दिया? उप्सन नंबर E, महत्मा गान्धी, उप्सन नंबर B, बालगंगादर तिलक, उप्सन स्रदार बल्लबाई पटेल, म्प्सन नंबर D, पंडित जवाहालाल नहरू The Discovery of India में उन्होंने इस बात का वोडन किया है जिक्र किया है प्रस्ट नम्बर 13 सुल्ताना का सुपनाबं कहानी की लेखे का इन में से कौन थी आप्सन नम्बर A रुकईया शकावत हुशैन आप्सन नम्बर B पंडितार रमावाई आप्सन नम्बर C मुम्ताज अली आप्सन नम्बर D रास सुंद्री देवी तो इस प्रस्ट का सही उत्तर है दोस्तों आप्सन नम्बर A रुकईया सकावत हुशैन प्रस्ट नम्बर 14 की बात करते हैं गुलाम गिरी डामक पुष्तक इन में से किसने लिखी आप्सन नम्बर A ए है रामा सौमी पेरियार आप्सन नम्बर B डॉक्टर B आर अमबेडकर आप्सन नम्बर C जियोती राव फुले आप्सन नम्बर D स्री नारहर गुरियो तो इस प्रस्ट का सही उत्तर है दोस्तों आप्सन नम्बर C जियोती राव फुले प्रस्ट नमबर 15 भारतिये नियायक व्यवस्ता के संदर्व में अपील की व्यवस्ता का आर्थ है उप्सट नमबर 1 विधायका, कारपालिका और नियायपालिका के बीच शक्तियों का वटबारा उप्सट नमबर 2 कोई भी अपने मामले पर बिना किसी कानूनी डिगरी के नियायले में बहस कर सकता है उप्सट नमबर 3 उपरी अदालती के फैसला निचली अदालत को माने होते हैं यानि कि उपरी अदालत का फैसला निचली अदालत को माने होते है नमबर D किसी व्यक्ति को अगर ऐसा लगता है कि निचली अदालत द्वारा दिये गए पैसला सही नहीं है तो भै उससे उपर की अदालत में अपील कर सकता है तो दोस्तों इस प्रशन का सही उत्तर है उप्सन नमबर D प्रशन नमबर 16 की बात करते हैं सरकार के कारेपाले का अंग से अभिप्राय है उप्सन नमबर A निर्वाचित प्रतिनिदी उप्सन नमबर B देश का प्रतियक नागरिक जो सार भमिक बयास्क मताधिकार का उप्योग करता है उप्सन नमबर C लोगों का समहू जो कानून को लगु करने और शासन चलाने के लिए उत्तरदाई है उप्सा नमबर D उच्च तम न्यायले तथा उच النयायले के न्यायाधीस तो इस प्रशन का सैजी उत्तर है उप्सा नमबर C प्रशन नमबर 17 संब्दान का अनुच्छेद 22 सुनिश्यद करता है अप्सान नमबर A संबैधानेक उपचार का अधिकार अप्सान नमबर B गरफतारी के दौरान या हिरासत में दुरवियोहार से बचने का अधिकार अप्सान नमबर C सोषण के विरुद अधिकार अप्सान नमबर D शिक्षा का अधिकार तो दोस्तो इस प्रश्ण का सही उत्तर है option number B गिरफतारी के दौराने आहिरासत में दौर प्योहार से बचने का दिकार प्रश्ण number 18 की बात करते हैं लोक सबा में सत्ताधारी दल का मुखिया इनमें से कौन होता है option number A राष्टपती, option number B उपराष्टपती, option number C प्रधान मंत्री, option number D अध्यक्ष तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C प्रधान मंत्री प्रश्ण number 19 की बात करते हैं उच्च प्राथ्मिक इस्तर पर सामाजे केवं राजनीतिक जीवन के पाठ़े पुस्तकों में निम्लिक्त विस्यों में से किस्चे संबंदित विस्यवस्त संब्लेत है option number A मनोविज्यान, option number B अंतराष्टी संबंद, option number C अर्थसास्त, option number D दर्शंसास्त तो दोस्तों इस प्रश्ण का सही उत्तर है option number C अर्थसास्त option number 20 की बात करते हैं, आप अितिहासिक कलपना पर प्रश्ण क्यों पूछेंगे, निम्लिक्त में से सबसे उचित विकल्प को चुनिए, option number A यह दर्शाता है कि इतिहासकार इतिहास में अपनी कलपना के साथ कैसे अंतरों को पूरा करता है, option number B यह तिति और घटनाओं को य तो इसका सही उत्तर जो है, option number C है, अगले प्रस्ण को और बढ़ते हैं, प्रस्ण number 21, सामाजिक बिज्ञान सिक्षण के लिए आप बितानतों का प्रियोग क्यों करेंगे, दिये गए बिकल्पों में से सबसे उचित कारण को चुनिए, option number A, सिक्सार्तियों को संबेदन सी जिससे भी उचित आदर्स का पता कर सेंगे, जिससे बेव उचित आदर्स का पता कर सके, option number B, पाठे किरम की पूर्ता को सुनिक्षित कर सके, option number C, कक्षा को मनुरंजक एवं सजीब बना सके, option number D, अब धर्णा को सजीब वास्तिवकताओं के साथ जोड़ सके, ये संजीब नहीं सजीब है दोस्तों, तो इस प्रशन का सही उत्तर है, option number D, प्रशन number 22 की बात करते हैं, राश्टिय आधार समू 2006 के अनुसार, सामाजिक बिग्यान का सिक्षन अपनी लोग प्रिता को रहा है, या को की जगे दोस्तों कर लेंगे, खो, खो रहा है, क्यूंकि, कारण ब प्रशन number B, यह मानविय मूल्यों में अंतर विरोध की कई स्थितियां प्रुस्तित करता, option number C, यह एक अनुपियोगी विशय के रूप में जाना जाता, option number D, यह कई विशयों के अद्धन को प्रोसाहिद करता, तो इसका सही उत्तर है, option number B, प्रशन number 23 की बात करते हैं, निम ने लिखे तुम्हें से कौन सा विकल्प विद्याले आधारित आकलन का अनुपियोगत वर्णन करता है, option number A, यह सैक्षिक पक्षों को सम्बलित करता है, option number B, यह केबल सहगामी पक्षों को सम्बलित करता है, option number C, यह गैर सैक्षिक सम्बलित करता है, इस प्रशन का सही उत्तर है, option number B, प्रशन no.24 की बात करते हैं, सामाजिक विज्यान का अध्यान बेग्वनित करता है, option number A, यह पाठक को समाज गैऀन बेग्वनित करने में सायथा करता है, option number B, इसके अंतरकत क्रमवध्य तरीके से प्रमानित अध्यान क कहने की मांग को पूरा करता है तो इस प्रस्जण का सही उत्तर है उप्षन नमबर ए और साहेता करता है और जोड़ लेंगे इसमें प्रस नमबर 25 की बात करते हैं दोस्तों आप एक वर्स में नियोजित अलप नियोजित और नियोजित ग्रामीर स्रमें द्वारा बिताए से आप कौन से आरेक ये चित्रन को चुनेंगे यहां पर कर लेंगे चुनेंगे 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 अप्सन नमबर ए चक्रारेक ऑप्सन नमबर बी दंडारेक ऑप्सन नमबर सी समय रेखा आरेक ऑप्सन नमबर डी प् प्रस्ट नमबर 26 की बात करते हैं, शिक्षार्तियों का सामाजिक विज्ञान विश्य में कला, यह कुछ मानवी तुरुटिया है, कला के माद्धम से आकलन करने का सबसे उचित कारण चुनिए, उप्सन नमबर A, यह सिक्षार्तियों की चित्रकला की योगता में सुधार ला है, उप्सन नमबर Audi, यह है एक आनदाई मूल्यांकन का तरीका है, उप्सन नमबर डि, तो दोस्तों इसमें ये जो है, यह पाठ है, यह है पाठ है पुस्तक, यह पाठ है, पुस्तक में दर्शाई गई बिभिन अव्यक्ति सेलियों के आनंद लेने का माध्यम है option number C यह एक आनंदाई मूल्यांकन का तरीका है option number D यह अब धरणाओं का एक व्यक्तिकत प्रस्तित करन करने का अबसर प्रदान करता है तो दोस्तों इस प्रश्ण का सही उत्तर जो है option number D है option number 29 की 27 की बात करते हैं निम्न लिखेतों में से भू मंडलिये तापन पर हुई परियोजनाओं में से कौन सा दुतियक शुरूत पर आधारित है option number E एक छित्र में रहे रहे बरिष्ट नागरिकों से मौसम में होने वाले परिवर्तनों पर सक्षातकार option number B भू मंडलिये तापन पर चित्रों का कूलाज बनाना option number C मौसम वैज्ञानिक के कार्याले द्वारा एकत्रित मौसम के अविशलेशित आंकडों पर आधारित आरेखी निरूपण option number D एक पुस्तक में उलेखित मौसम में हुए परिवर्तन पर आधारित चर्चा करना तो इस प्रशन का सही उतर है दोस्तो option number C option number 28 की बात करते हैं एक सिक्षार्ट शिक्षार्टियों को कुछ मानदन देते हैं और कहते हैं कि बेव उन पर आधारित अपनी परियोजना का आकलन करें निमलिक्त में से कौन से आकलन के तरीके का प्रियोग शिक्षक द्वारा किया गया तो दोस्तों यहां पर फिर से एक मानवी तुर्टी है यहां शिक्षक होगा एक सिक्षक शिक्षार्टियों अप्सन नमबर ए समकक्षी आकलन अप्सन नमबर बी रचनात्मक आकलन अप्सन नमबर सी स्वा आकलन अप्सन नमबर डी संकलनात्मक आकलन तो इस प्रशन का सही उत्तर है अप्सन नमबर सी श्वा आकलन प्रशन नमबर 29 की बात करते हैं नागरिक सास्तर की नामा बली में राश्टिय पाठे चर्या की रूप रेखा NCF 2005 ने बदलाव का क्या सुजाब दिया प्रशन का सही उत्तर है दोस्तों अप्सा नमबर A तो दोस्तों यह तीस अत्य महत्यों प्रशन थे इनको रट लीजेगा और पूरी संभावना है कि सीटैट जनवरी 2024 में परिक्षा के दिन आप से इन प्रश्टों की मुलाकात हो आज के लिए दोस्तों इतना ही एक नई वीडियो के साथ आपके सनुप्र हाजर होंगा तब तक के लिए नमस्कार क्षिया झैसे नमस्कारक प्रश भाद के लिए